हेलो दोस्तों, मैं हूं MSK और आप सबका स्वागत है minecraft Survival Guide में। और आज के Survival Guide का टॉपिक है Potions in Minecraft। तो Potions क्या है वो मैं आपको बताता हूं। उससे पहले लास्ट के वीडियो में हमने जो है वो नेदर में गए थे, नेदर फोर्ट्रेस हमने ढूंढ निकाली और एट लास्ट हमें जो है वो ब्लेज रॉड, जो मेन इंग्रेडिएंट या फिर आप बोल सकते हो मेन आइटम के लिए हम वहां पर गए थे, वो था ब्लेज रॉड। और वो ब्लेज रॉड हमें सक्सेसफुली मिल गया है और 10 ब्लेज रॉड्स मिले हैं और 10 ब्लेज रॉड्स के लिए ही हम गए थे। अब ब्लेज रॉड्स का काम क्या रहता है वो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। ब्लेज रॉड्स दो मेन काम के लिए जो है वो यूज़ किए जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल Potions के लिए, जिसके बारे में आज हम वीडियो में बात करेंगे, और सेकंड रहता है एंड गेम के बारे में, यानी इस गेम को ख़त्म करने के बारे में। तो एंड गेम जो है वो हम थोड़े दूसरे एपिसोड्स में बात करेंगे, फ्यूचर एपिसोड्स में। आज के वीडियो में हम Potions के बारे में बात करेंगे और ब्लेज रॉड इसी चीज़ के लिए हम हमें जो है वो काम में आने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें जो है वो बनाना है ब्रूइंग स्टैंड। ब्रूइंग से ही हम जो है वो Potions बना सकते हैं, बट उससे पहले ब्रूइंग स्टैंड बना लेते हैं। ब्रूइंग स्टैंड बनाने के लिए हमें जो है वो कॉबलस्टोन चाहिए और फिर हमें जो है वो एक ब्लेज रॉड ऊपर की तरफ रखनी है और हमें जो है वो एक ब्रूइंग स्टैंड मिल जाएगा। तो ये है brewing stand, extra blaze rod रख देते हैं हम। और ब्रूइंग स्टैंड जो है इससे हम Potions बना सकते हैं। और Potions क्या होता है? पोशन असल में देखा जाए तो एक मैजिकल वाटर बोल सकते हो आप, या फिर जादुई पानी जो आपको लिमिटेड टाइम के लिए एक्स्ट्रा पावर्स दे देता है। तो ये थी थोड़ी detail Potions के बारे में। अब हम जो है वो सारे Potions Minecraft में नहीं बनाएंगे क्योंकि उससे वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, और मैं आपको जो है वो क्राफ्टिंग भी नहीं बताऊंगा Potions की क्योंकि उससे भी वीडियो जो है वो बड़ा हो जाएगा। बट अगर आपको Potions की क्राफ्टिंग करनी है, link in the description below, आप वो जो लिंक को यूज़ करके आपको जो है वो सारे के सारे Potions की क्राफ्टिंग मिल जाएगी। एंड गेम में हम जो है वो कौन से Potions यूज़ करेंगे और वो मेन Potions के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो ये जो Potions है वो मैं यूज़ करने वाला हूँ एंड बैटल में या फिर एंड गेम में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास है potion of water breathing. अगर आपको नहीं पता potion of water breathing जो है वो सीधा साधा अर्थ है, जो ये पोशन बोलता है वही ये पोशन करता है। 8 मिनट के लिए आपको जो है वो अंडर वाटर सांस लेने के लिए ऑक्सीजन ये पोशन प्रोवाइड करेगा। तो अब जब मैं यहाँ पर जो है हमारे पास एक नदी है, हम इसके अंदर जो है वो जाते हैं। अगर आप मेरे राइट हैंड साइड जो फूड है उसके ऊपर अगर आप देख रहे हो तो वहाँ पर मेरे बबल्स हैं, वो है मेरी ऑक्सीजन। अगर वो ऑक्सीजन पूरी तरह से कम हो जाती है या फिर ज़ीरो हो जाती है तो मैं जो है वो डैमेज लेना शुरू कर दूंगा और Here we go damage लेना जो है वो मैं शुरू करूँगा। बट जैसे ही मैं पोशन ऑफ़ वाटर ब्रीदिंग पीता हूँ here we go अब मेरे पास जो है वो ऑक्सीजन आ चुकी है और मेरे जो है वो आप टॉप राइट हैंड साइड आप देख सकते हो वहाँ पर जो है वो बबल्स का आइकॉन आ चुका है और मेरे आजू बाजू में ये जो पार्टिकल इफेक्ट्स है ब्लू कलर के वो भी आने लगे और यहाँ पर लिखा है water breathing for eight minutes. तो हमारे पास जो है वो वाटर ब्रीदिंग है आठ मिनट के लिए, या फिर आप बोल सकते हो कि एट मिनट्स के लिए ऑक्सीजन है हमारे। सेकंड पोशन हमारे पास है वो है पोशन ऑफ़ फायर रेजिस्टेंस। अगर आपको पता ही है फायर रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है, हमें जो है वो आग से और लावा से जो है वो रेजिस्टेंस मिलेगा, यानी हम डैमेज नहीं लेंगे। तो अगर जैसी मैं ये लावा ही है देखा जाए तो हम जो है वो ये नेदर में नहीं कर रहे, क्योंकि नेदर में तो बहुत ज़्यादा लावा है और मुझे जो है वो वहाँ पर मॉन्स्टर्स का सामना भी करना पड़ेगा, तो मैं नेदर में नहीं कर रहा, बट मैं यहाँ पर करने वाला हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हो ये जो है वो लावा है और जैसे ही मैं लावा के अंदर जाऊँगा मैं डैमेज लेना शुरू कर दूंगा। तो इसके लिए हमारे पास जो है वो फायर रेजिस्टेंस है, जैसा कि आप देख सकते हो। ओ बहुत ज़ोरदार डैमेज था वो, और मैं जस्ट जो है वो वाट लगने वाली थी मेरी, और एक हिट और ये गेम का एंड हो जाता था यहीं पर ही। बट जैसा कि आप देख सकते हो मैं लावा में जो है वो जा सकता हूँ और मुझे कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि मेरे पास जो है वो फायर रेजिस्टेंस है। तो मेरे कैरेक्टर पे जो है वो आग लगी पड़ी है, बट फिर भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम जो है वो फायर रेजिस्टेंस है, हम जो है वो वाटर में जाके आग बुझा भी सकते हैं अगर हमें चाहिए तो। अब ये जो दो पोशंस थे वो बेसिक पोशंस थे, आप इन्हें जो है वो इस वर्ल्ड में भी यूज़ कर सकते हो, सारे वर्ल्ड्स में यूज़ कर सकते हो, कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो। बट ये जो तीन पोशंस है बाद में के, वो जो है वो मैं स्पेसिफिकली एंड गेम में यूज़ करूंगा। First of all potion of swiftness, यानी स्पीड टू मिलता है आपको इससे एक मिनट और तीस सेकंड्स के लिए, और चालीस परसेंट आपकी स्पीड जो है वो बढ़ जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हो ये जो है वो हमारी नॉर्मल स्पीड है, बट जैसे ही मैं स्पीड टू पीता हूँ तो जैसा कि आप देख सकते हो फोर्टी परसेंट स्पीड जो है वो मेरी इंक्रीज हो चुकी है। दूसरा पोशन है अब हमारा, ये जो है वो सेकंड लास्ट पोशन है, वो है potion of strength. Potion of strength क्या करता है, ये जो है आपको स्ट्रेंथ देगा, स्ट्रेंथ टू देगा एक मिनट और थर्टी सेकेंड्स के लिए। और इसका मतलब अगर आप इस पोशन को पियोगे तो आपको जो है वो सिक्स अटैक डैमेज मिलेगा। अब सिक्स अटैक डैमेज का मतलब क्या है, यहाँ पर मेरी स्वॉर्ड है, ठीक है, इसके ऊपर सिक्स अटैक डैमेज है, ठीक है। अगर ये स्वॉर्ड मेरे हाथ में है और मैंने जो है वो पोशन ऑफ स्ट्रेंथ भी पिया है तो मेरी स्वॉर्ड ट्वेल्व का अटैक डैमेज करेगी। यस गाइस, ट्वेल्व का अटैक डैमेज करेगी। तो जैसा कि आप देख सकते हो अब हम जो है वो एकदम ऊपर की तरफ आ चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हो हम जो है वो, वो रहा हमारा घर और हम जो है वो बहुत ज़्यादा ऊपर आ गए। अब आपको तो पता ही है MINECRAFT में जो है वो फॉल डैमेज है, तो अगर मैं यहाँ से गिरा तो सक्सेसफुली मेरा दी एंड हो जाएगा MINECRAFT में। तो उसके लिए मैंने और एक potion बनाया MINECRAFT में, जो कि है पोशन ऑफ स्लो फॉलिंग। ये चार मिनट के लिए हमें स्लो फॉलिंग देता है। इसका मतलब हम जो है वो धीरे से नीचे की तरफ गिरेंगे, ग्लाइड करते हुए गिरेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पर अभी देख ही सकते हो कि हम जो है वो किस तरह से नीचे की तरफ जो है वो गिरने वाले हैं। और जैसा कि आप देख सकते हो हम जो है वो ग्लाइड करते हुए नीचे की तरफ जा रहे हैं। इंस्टेड ऑफ धबाक से नीचे गिर के हमारी हड्डियां टूट जाएंगी, उससे अच्छा हम जो है वो ग्लाइड करते हुए यानी स्लोली स्लोली नीचे की तरफ आएंगे। लास्ट जो है वो स्ट्रेंथ potion का डेमो मैंने आपको नहीं दिया, जो कि मुझे देना है, बट मुझे कोई मॉन्स्टर दिखाई नहीं दे रहा है अनफॉर्चुनेटली। मॉन्स्टर्स कहाँ पर? तो हमारे पास जो है वो ये स्पाइडर है। Okay, one two three shots, three shots लगते हैं एक स्पाइडर को मारने के लिए। अब देखते हैं अगर मैंने स्ट्रेंथ टू पिया तो मुझे कितने शॉट्स लगेंगे। तो वहाँ पर और एक स्पाइडर है हमारे साथ डेमो करने के लिए। और अब हम यहाँ पर देखेंगे, वैसे एक से ज़्यादा स्पाइडर है। ओके, ये मिस था वन, ये भी मिस था two. Okay, so it requires two shots. तो तीन से जो है वो हम ज़ीरो आ गए, एक दो, दो शॉट के लिए फिर ये। तो देख रहे हो जो स्ट्रेंथ है उसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। और इन लोगों को जो है वो मैं मारना नहीं चाहता क्योंकि मेरे पास कोई आर्मर नहीं है, तो मैं पंगे जो है वो लेने की कोशिश कम करूँगा। और हम जो है वो ग्लाइड होते जा रहे हैं, जैसा कि आप देख ही सकते हो हम जो है वो ग्लाइड होते जा रहे हैं। सभी चीज़ें जो है वो टू शॉट किल है क्योंकि हमारे पास जो है वो स्ट्रेंथ है और हमारे पास सिर्फ आयरन स्वॉर्ड है। अगर सोचो अगर हमारे पास डायमंड स्वॉर्ड रहती थी तो हम कितना ज़्यादा डैमेज कर सकते थे स्ट्रेंथ टू से। तो ये जो थे थोड़े बहुत detail अबाउट द potions और जो potions मैं अपने इसमें यूज़ करने वाला हूँ, अपनी एंड बैटल में जो है वो यूज़ करने वाला हूँ। सो दैट्स इट, ये था वीडियो potions के बारे में। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी समझ में आया, give this video like, subscribe कीजिए इस चैनल को। आज के लिए बस इतना ही, आपसे मिलता है अगली बार और एक नए वीडियो में। Till then stay safe and bye bye.